d by d x cot x ठीक है यह cortex है d by d x मतलब क्या आठा है derivative तो हम लोग को cortex का differentiation निकालना तो होता है क्या minus का cosec square x ठीक है अब कोई क्या बोल दिया कि बताओ की cosec square x d x का integration क्या होगा तो यह क्या है एक दुसरे का उल्टा होता है cot का minus cosec square x तो cosec square x क्या होगा minus cortex तो हम लोग यहां पर क्या लिख देंगा minus cot x plus c ठीक है एक example देता है suppose यहां पर cosec square 10 x d x ठीक है इसका अपने को क्या करना है integration करना है तो अपने को पता है cosec square x integration क्या होता है minus का cortex तो हम लोग भी क्या करेंगा, माइनस का 1,Skatt X लेकिन सावधान, यहां पर X था तो X लेक्ष है, यहां पर लेकिन 10X है, तो हम लोग यहां पर क्या करेंगे 10X लो लिखँटेंगा, और X के साथ जो नंबर यहां पर multiply है, व mistaken 10 है तो 10 से हम Euro depends करता है, ठीक है, डिफ्रेंसेशन में क्या करते थे हम लोग, अब मांद के चलो कि कॉट है, जैसे कॉट 10x है, अबर 10x है, इसका कोई बोलता है, derivative निकालो, तो हम लोग क्या करते थे, कोट का बोलते थे, माइनस 4x2 होता है, 4x2 10x, तो अलग से 10x करते थे, तो 10 होता था, तो 10 होता था, तो 10 होता था, एक एक और पूसेख स्क्वाइर, 10x, ठीक है, यह पूरा उल्टा है उसके, हम लोग यहाँ पर 10 मल्टिप्लाई करते था था, अब क्या करेंगे, यहाँ पर डिवाइट कर देंगे, प्लस C कर देंगे, यह हम लोग का एंसर आ यह हम लोग उसे कर देंगे, तो कर देंगे, फ्लसलिक की कि यह हम लोग के नाशर हागाँ आज घ어 छी कर देंगे, तो ठाब कर देंगेगांय स्क्वाइदागे,